Coronavirus का नया वैरिएंट ओमिक्रोन देश में तेजी से फैल रहा है। राजधानी Delhi में ही ओमिक्रोन के एक साथ 10 मामले सामने आए हैं। इसके साथ ही Delhi में ओमिक्रोन के कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर 20 हो गई है। ओमिक्रोन देश के अब तक 11 राज्यों में दस्तक दे चुका है। ओमिक्रोन के सबसे ज्यादा मामले महाराष्ट्र में हैं। महाराष्ट्र में ओमिक्रोन के कुल 32 संक्रमित मिले हैं। देश भर में ओमिक्रोन के कुल अट्ठानवे मामले सामने आ चुके हैं। Delhi में ओमिक्रोन वैरिएंट के 10 नए मामले सामने आए हैं। Delhi में ओमिक्रोन के मामले बढ़कर 20 हो गए हैं। 20 मरीजों में से 10 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। Delhi के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन की ओर से यह जानकारी दी गई है। उधर देश में कोरोना के चौहत्तर सौ सैंतालीस नए मामले सामने आए हैं। राहत की बात यह रही कि बीते 24 घंटे में कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों की संख्या संक्रमित मरीजों से ज्यादा रही। 24 घंटे में अठहत्तर सौ छियासी मरीजों की रिकवरी हुई। वहीं इसके अलावा तीन सौ इक्यानवे लोगों की मौत भी हुई। देश में कोरोना वायरस का आंकड़ा तीन करोड़ सैंतालीस लाख छब्बीस हजार चौरानवे पहुंच गया है। सक्रिय मामलों की संख्या छियासी हजार चार सौ पंद्रह है। वहीं मौत का कुल आंकड़ा चार लाख छिहत्तर हजार आठ सौ उनहत्तर पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अधिकारियों का कहना है कि जिस तरह तीन हफ्ते के अंदर ओमिक्रोन अफ्रीका और यूरोप में हावी हो गया है, उससे भारत में भी जनवरी तक इसके मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ने की आशंका है। उन्होंने कहा कि यह ओमिक्रोन कोरोना वायरस की तीसरी लहर का कारण बन सकता है, जिसके चलते फिलहाल सभी को सतर्क रहने की जरूरत है। Bureau report, AB news.